हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज Laxmi kitchen में बन रहा है कुछ चटपटा सा, कुछ टेस्टी सा, कुछ तीखा सा और बहुत ही आसान और बहुत ही चटपटी रेसिपी this tasty, जिसे हम बेसन और मूंगफली से बनाएंगे। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं एक बाउल। बाउल के अंदर हम डालेंगे एक कटोरी के करीब बेसन। आप मेज़रमेंट जिस चीज़ से भी करेंगे आप उसी से सारी चीज़ों को मेज़रमेंट कीजिए। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी के करीब बेसन डाल दिया है। अब इस बेसन में कुछ मसाले डालेंगे। तो मसालों के अंदर हम सबसे पहले इसमें डाल देते हैं। साथ ही में उसी कटोरी के मेजरमेंट से हमने यहाँ पर मूंगफली ले ली है। इन मूंगफलियों को ना ही हमें उबालना है, ना ही हमें इनको फ्राई करना है। जैसी ये हम बाज़ार से लेकर आते हैं सिंपल, वैसी ही हमें मूंगफली चाहिए। तो सबसे पहले इसमें हम डाल देते हैं नमक। एक चम्मच के करीब हम इसमें नमक ऐड करेंगे और साथ ही में इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा बेकिंग सोडा, जो हमारा खाने वाला सोडा होता है। थोड़ा सा मैं इसमें यहाँ पर कलर डाल रही हूँ। थोड़ा सा चाहे तो आप तीखापन के लिए थोड़ी सी इसमें यहाँ पर कसूरी कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, या फिर आपने जो नॉर्मल आप घर में मिर्च यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं। ये आधा टेबल स्पून के करीब इसमें मैंने बेकिंग सोडा डाला है, यानी कि खाने वाला सोडा डाला है। और अगर आपके पास इसमें हम इसमें डालेंगे नींबू, अगर ये नींबू का एक पाउडर भी आता है, अगर वो आपके पास हो तो आप वो डाल दीजिए, वो डालना ज़रूरी है इसके अंदर। अगर आपके पास वो नहीं है तो आप इसके अंदर नींबू का रस डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच एक नींबू का पूरा रस इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको हमें अच्छा सा मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में हम इसमें जिस कटोरी से हमने यहाँ पर बेसन लिया था उसी कटोरी से हम इसमें पानी ले लेंगे और पानी को थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें ऐड करेंगे और इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार करेंगे। देखिए इस प्रकार मैं थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर देती हूँ और उसको फिर इसमें मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम पूरा इसमें एक कटोरी के करीब हमारा जो पानी है वो लग जाएगा और बेसन में अच्छा सा मिक्स हो जाएगा। और इसका एक बैटर बनाना हमें एकदम बढ़िया सा स्मूथ सा बैटर, इसमें कोई भी गांठें वगैरह बिल्कुल भी ना रहें और एकदम बढ़िया सा हमारा बैटर बनकर तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स इसको चलाते रहेंगे, एकदम बढ़िया सा इसका एक बैटर बना लेती हूँ मैं। और जो मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स बच्चों की छुट्टियां हो चुकी हैं और गर्मियों के बड़े बड़े दिन होने लगे हैं। कुछ भी बच्चों को तीखा खाना, चटपटा खाना, इस तरीके का खाना पसंद होता है और आप इस तरीके की हेल्थ घर पर ही ये टेस्टी टेस्टी रेसिपी आप बच्चों को बनाकर खिला सकते हैं ताकि वो बाहर की चीज़ों को खाना अवॉइड करें। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें मैंने पूरा एक कटोरी करीब पानी इसमें ऐड कर दिया है और इसका बैटर का आप टेक्सचर देख लीजिए, बिल्कुल इसी तरीके का हमें बैटर तैयार करना है। बिल्कुल स्मूथ सा बैटर तैयार होना चाहिए, इसमें कोई गांठें वगैरह नहीं होनी चाहिए। थोड़ी देर हम इसको छोड़ देते हैं, आप देख रहे हैं इस तरीके से ये गिरना चाहिए।
और इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दें ताकि बेसन जो है वो पानी के साथ अच्छा सा फूल जाए, एकदम बिल्कुल बन जाए। अब इसमें हम डाल देते हैं मूंगफली। तो इसको बस इतना ही ध्यान रखिए कि कोई इसमें कोई कचरा वगैरह कुछ भी ना हो, बिल्कुल सही है वो हमारी एकदम साफ़ की हुई। तो ये देखिए इस तरीके से इसको हम मिक्स कर देंगे चारों तरफ़ से और इसको थोड़ी देर के लिए हम छोड़ दें ताकि मूंगफलियों पर अच्छा सा बेसन कोट हो जाए। ये देखिए एकदम बिल्कुल पूरा हो गया है। बस हमें इसी तरीके से इसको करना है और इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देना ताकि ये पूरा इसके अंदर अच्छा सा मिक्स हो जाए। और दस मिनट बाद में हम इसको चेक कर लेते हैं। दस मिनट इधर हमने ऑयल पहले से ही चढ़ा दिया था कढ़ाई के अंदर और इसको गर्म होने के लिए। तो ये देखिए गर्म हमारा हो रहा है ऑयल। और इधर हमारे दस मिनट के लिए हमने बेसन को भी इनके साथ भिगो के छोड़ दिया था मूंगफलियों के साथ। तो अब उनको लेते हैं और इस तरीके से इसमें डालते जाएँगे और इस दोनों बैटर को डाल के इसको हमें कोई करछी की सहायता से या फिर किसी लकड़ी की सहायता से इन सब चीज़, इनको इस तरीके से ऑयल के अंदर अलग अलग करेंगे तो ये पूरी अच्छी तरीके से हमारी जो टेस्टी है वो बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए, अभी हमें जो चम्मच है हमारा उससे लेते हैं और इसको अलग अलग कर देते हैं ताकि ये अलग अलग हो जाए और हमारी जो टेस्टी है वो एकदम बढ़िया सी शानदार सी बनकर तैयार हो जाए। तो ये देखिए, हम चक्कू की सहायता से इसको इस तरीके से अलग अलग करते रहेंगे ताकि ये अलग हो जाए और एकदम बढ़िया सी हमारी टेस्टी बनकर रेडी होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये टेस्टी बनाने का तरीका पसंद आया हो तो वीडियो पर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिलेटिव मेरे चैनल को शेयर कीजिए। देखिए इस तरीके से ये अलग हो जाएगा और एकदम बढ़िया सी हमारी टेस्टी बनकर रेडी होगी। और बच्चों के लिए बहुत ही, बच्चों को इस तरीके की रेसिपी बनाकर आप ज़रूर ट्राई कराइए और उनको बहुत पसंद आएगी और बड़े बच्चे सभी को ये रेसिपी अच्छी लगेगी और इसमें कोई हमें ज़्यादा सामग्री की भी ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल आसानी तरीके से ये हमारी सामग्री बिल्कुल रेडी हो जाती है और घर में ये सामान हमारे पास ज़रूर मौजूद होते हैं। बेसन हमारे घर में रहता ही है, मसाला रहता ही है और मूंगफली भी करीब करीब घरों में रहती है क्योंकि पोहे वगैरह में हर चीज़ में मूंगफली डाली जाती है, इसीलिए ये ज़रूर हमारे घर में पाई जाएगी। तो फ्रेंड्स, कितनी शानदार सी हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी। इस तरीके से हम सारों को अलग अलग कर देंगे और एकदम बढ़िया सी हमारी मूंगफली की टेस्टी बनकर रेडी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो पर बने रहें और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा तभी आपको पता चलेगा कि हमने जो ये टेस्टी बनाई है वो कैसे बनाई है।
तो देखिए जैसे ही हमने इसमें डाला था उससे इसका कलर भी कितना सुंदर आ चुका है, बिल्कुल जैसे हल्दीराम के यहाँ टेस्टी बनाई जाती है बिल्कुल वैसी टेस्टी हमारी बनकर रेडी हो गई है। तो अब इनको हम अलग निकाल लेंगे। एकदम कुरकुरी कुरकुरी हमारी टेस्टी तैयार हुई है। अब इनको हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे, एक टिश्यू पेपर पर निकालेंगे ताकि जिसका ऑयल है वो एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह है वो उसी पर रह जाए और हमारी जो एक टेस्टी एकदम बढ़िया तरीके से बनकर रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए कितनी शानदार सी हमारी टेस्टी बनकर रेडी हुई है। तो अब मैं इसको बाहर निकाल लेती हूँ और इसे बनाने में ज़्यादा वक्त भी नहीं लगा, मात्र छः से सात मिनट में हमारी टेस्टी बनकर तैयार हो गई है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर कलर आ चुका है। आप देख रहे हैं इनका ये झाग से आ रहे हैं, ये झाग से बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। जब भी हमारी अच्छी तरीके से तैयार हो जाएगी तो ये झाग पूरे ख़त्म हो जाएंगे। तो अभी आप देख रहे हैं कितने कुरकुरे कुरकुरे से हमारे ये टेस्टी बनकर रेडी हो चुकी है। तो छोटी बड़ी तो कोई बात नहीं, छोटी बड़ी भी बन सकती क्योंकि छोटी भी कहीं पर। तो ये देखिए कितना अच्छा सा हमारा कुरकुरापन इसमें आ चुका है। अब मैं इन सारी टेस्टी को बाहर निकाल लेती हूँ और एकदम लाजवाब हमारी टेस्टी तैयार हो चुकी है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा मसाला डालेंगे। तो उस मसाले को डालने के लिए मैंने उसी मसाले को पहले ही बनाकर रख लिया था, लेकिन मैं आपको उसकी बनाने की जो रेसिपी चाहिए वो बता देती हूँ। इसमें हमें एक टेबलस्पून जीरा, एक टेबलस्पून धनिया, एक टेबलस्पून काली मिर्च, एक टेबलस्पून लौंग, एक टेबलस्पून इसके अंदर हम डालेंगे अमचूर का पाउडर और इन सारी चीज़ों को हम मिक्सर में डाल के अच्छा सा एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स वो पेस्ट मैंने पहले ही तैयार कर लिया था, इसीलिए अगर आपको इस तरीके का मसाला इस पर डालना है तो आप इसमें बनाकर इसमें डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने देखी कितनी कुरकुरी हमारी जो ये बनकर तैयार हुई है, एकदम बढ़िया सी कुरकुरा कुरकुरा सा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब इसको हम ऊपर से थोड़ा सा वो जो मसाला मैंने आपको बताया वो मसाला इस पर डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिलेटिव में मेरे चैनल को शेयर कीजिए। Thank you, bye bye. मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ।